बड़ी खबर के साथ तो बीजेपी की मैनिफेस्टो कमीटी का एलान राजवराज सिंग बने मैनिफेस्टो कमीटी के अध्याक्षुन निर्मरा सीतारवन कमीटी की सायोजग बनाए गई है बीजेपी की मैनिफेस्टो कमीटी में 27 सदस्य है प्यूश गोयल को सा संयोजक बनाया गया है ओपी धनकर भी कमेटी के सदस्य से बने है तो ये बड़ी और एहम खबर हम आपको बता रखी है बाजपा ने लोगसभाद चुनाव 2024 के लिए मैनिफेस्टो कमेटी का एलान किया कमेटी में कुल 27 मेंबर है रक्षा मंत्री राजपा सिंग को कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया है वितमिंद मंत्री निर्मला सीतारमन संयोजक होगी प्यूश गोयल सा संयोजक बनाये गये है इसके अलावा कमेटी में चार राज्जियो के मुख्यमंत्री भी शामिल है तो ये बड़ी और आहम खबर हम आपको बता रखें, उपीध अनकर भी कमेटी के सदस्य से बने हुए चुले इसी खबर पर सदस्य अनकारी के लिए बात करेंगे अर्याना न्यूस के पॉलिटिकल एडिटर आमित इवारी की हमारे साथ चुड़ गए है अमित जी एक तरह से देखा जाए तो लोगसभा चुनाओ के लिए बीजेपी ने अभी मैनिफेस्टो कमीटी का भी अलाइम कर दिया है 27 सदस्य ये कमीटी है बिल्कुल राश्री देखे इस 27 सदस्य समीती का जो अध्यक्ष है वो रक्षा मंत्री राजना सिंग को बनाया गया है और तमिल नाडू से अगर बात करें तो निर्मला सितारमंड केंद्री ये बित मंत्री रही है और देखे उनको इसका सहयोजक बनाया गया है और साथ-साथ प्यूश गोईल को सहयोजक बनाया गया है और अगर पूरी समीती की बात करें तो देश भर से इसमें जो देश के अलग-अलग राज्यों से इसमें प्रतिनीधी शामिल किये गए है हर्याना से ओपी धनकड राष्टे सचीव है भारती जन्ता पाइटी के उन्हें भी सदस्य की रूप में शामिल किया गया है और उत्तर परदेश से सरवादिक पांच सदस्य समीती का हिस्सा बने है और इसके अलावा चार राज्यों के मुख्य मंत्री जिनमें असम के मुख्य मंत्री है गुजात के मुख्य मंत्री है चछतिस गड़ के और मध्यपरदेश के मुख्य मंत्री इस मैनिफेस्टो समीती का हिस्सा बने है सदस्य के रूप में और साथ-साथ पूरू मुख्य मंत्री वसुंदरा राजे और शिवराज चोहान का नाम लिया जाए तो वे भी इसका हिस्सा बने हैं और एक और खास बात है इस मैनिफेस्टो समीती में राजश्री इसमें जो अभी-अभी भारती जंता पार्टी में शामिल हुए हैं अनिल एंटोनी हैं देखे एके एंटोनी पूरू केंद्रिय मंत्री हैं कॉंग्रेस का वरिष्टम नेता है और वे उनके बेटे हैं अनिल एंटोनी अभी भाजबा में शामिल हुए थे उन्हें इस मैनिफेस्टो समीती का केरल से सदस्य बनाया गया है यानि के पूरे देश क जो अलग-लग राज्य हैं उनके लोग हैं उनमें नेता हैं उनको शामिल किया गया और केंद्रिय मंत्री भी समीतिरी इरानी की बात करें या अर्जुन मुंडा की बात करें वे जारकन से हैं तो ऐसे मैं पूरे राज्यों को इसमें शामिल किया गया और देखिए मैनिफेस अगर हम इसको इस तरह से समझे कि जो आने वाला मैनफेस्टो होगा वो ये टीम ही तयार करेगी पार्टी की तरफ से और दूसरी तरफ ये भी आप भी देख रहे होंगे कि लगातार बीजेपी को सुझाव अभियान चला रही है लोगों से वो सुझाव ले रही है मैनफेस् का कंपेर करते हैं तो बीजेपी कहीं न कहीं हर मामलों में आगे चल रही है फिलाल निश्चित रूप से राश्री आपका कहना यह ठीक है कि बीजेपी ने कई मामलों में भड़त बनाई हुई है अपनी चुनावी समीकरणों के लिहास से देखिए चुनावी उमीदवारों के एलान की दिश्टी से देखिए या चुनावी मैनिफेस्टों समीती या कई घो कर दिया था और सबसे बड़ी एहम बात यही है कि सीट शेरिंग के फार्मूले पर पहले देखिए जो आई एंडिया ये गटवंदन के नेता आपस में तालमेल नहीं बेठा सके और साथ-साथ कई राज्यों की घोश्णाओं के मामले में भी ऐसी ही स्तिती अभी भी उनके जाएगी घोश्णापत्र जनता के लिए होता है उसकी घोश्णा भी जनता के बीच में होनी चाहिए लेकिन वो कब तक होगा उसके लिए अहलांकी प्लानिंग की जा रही है लेकिन जो भारतिय जनता पार्टी की बात की जाए तो जनता से जूड़ी हुए गोश्णाओं शामिल रहती हैं और ऐसे में एक अच्छा कदम इसे कहा जाएगा कि जनता से सुझाव लिए गए कि कौन-कौन सी योजना है उनके लाब करी रहने वाली है और कौन सी ऐसी गोशना है जो उनके लिए आगे जो विक्सित भारत का एक संकल्प लेकर चला जाए तो उसमें शामि समीति बनाई गई हाला कि समीतियां पहले भी बनी हुई है और और भी दलों की लेकिन अब तक कोई अजेंटा बाहर नहीं आया है तो ऐसे में निश्चित रूप से कहा जाएगा कि सभी राज्यों को इसमें शामिल करके देखिए 27 सदस्य यह समीति और रक्षा मंत्री कि अगर कि भी देखेंट को इसमें शामिल कियागा एक सदस्य दिली से मंजिदर सिर्सा भी है इसमें शामिल तो ऐसे में अभी अगर हर्याना में देखिए अभी तक कॉई टिकटों का अनॉसमेंट भी ऑन लियुए कई ऐसे राज्ये जहां इंजार में है उम एदवार कि वो चुनाव चेत्र में उत्रें हालांकि अर्याना की दिश्टी से देखा जाए तो अभी छटे चरण में 25 मई को चुनाव होने हैं समय काफी मिल गया है लेकि जो भी उमीदवार आएगा उसको त्यारी करने के लिए पूरा समय चाहिए होता है तो ऐसे में निश्चित प्रभारियों की निव्टी की अगर हम बात करें तो इन तमाम चीजों में बढ़त बनाय हुए है और दूशरी तरफ ये मैनफेस्टो कमेट्री का एलान कर दिया गया है एक तरफ बीज़ेपी सुझाव अभियान भी चला रही है अब देखने वाली बात होगे कि किस तरह क बीज़ेपी का संकल को पत्रो होता है आगे की दिनों में